और अब बात BJP अध्यक्ष JP Nadda के Rajasthan दौरे का आज दूसरा दिन है। कल JP Nadda ने सूरतगढ़ BJP कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को संबोधित किया। इस मौके पर JP Nadda ने कई मुद्दों पर Congress और राज्य सरकार को जमकर घेरा और कहा कि Congress के समय में बीमारी की दवा आने में 10 साल लग जाते थे, जापानी बुखार की दवा आने में 100 साल लगे, पोलियो की दवा भारत में 28 साल बाद आई, लेकिन मोदी जी ने 9 महीने में कोरोना की दवा दी। Congress वाले कहते हैं कि क्या बदला, कांग्रेसी बेरोजगार हो गए, इससे ज्यादा क्या बदलेगा। पहले पहाड़ी इलाकों में चूना लगाकर बोलते थे कि यहां से सड़क जाएगी, बारिश आती थी चूना बह जाता था और जनता को नेता सिर्फ चूना लगाते थे। हमारे लोगों लोग हैं जो जनता को छाती ठोककर रिपोर्ट कार्ड देते हैं। मोदी जी ने राजनीति का कल्चर बदल दिया है और अब Congress को जाति संप्रदाय पर नहीं विकास पर बात करनी पड़ रही है। इस मौके पर पूर्व सीएम Vasundhara Raje, प्रदेश प्रभारी Arun Singh, BJP प्रदेश अध्यक्ष Dr Satish Poonia, संगठन महामंत्री चंद्रशेखर, नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया, उपनेता प्रतिपक्ष rajendra rathore समेत कई नेता और पदाधिकारी मौजूद रहे। तो कल JP Nadda पहुंचे थे मरुधरा की धरती पर और सूरतगढ़ जब पहुंचे तो वहां उनका भव्य स्वागत भी किया गया और जब सभा स्थल पर पहुंचे तो उन्होंने जमकर Congress पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि Congress ने इतने सालों में क्या किया है, Congress ने इतने साल में लोगों को चूना लगाया। जब सड़क की बात लोग करते थे तो चूना लगाकर सड़क बना देते थे, बारिश में वो सड़क बह जाती थी और उसके बाद नेता जो थे वो लोगों को चूना लगाते थे। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ये कहा कि कई कई साल लग गए Congress को दवाइयां लाने के लिए, चाहे वो पोलियो की दवा हो या दूसरी दवाई हो, लेकिन कोरोना की दवा मोदी जी 9 महीने में लेकर आए। और अब क्योंकि लगातार BJP विकास कार्य कर रही है और इसलिए Congress को भी विकास की बात करनी पड़ रही है। जाति संप्रदाय की बात से हटकर अब विकास की बात करनी पड़ती है Congress को, और क्योंकि विकास कार्य Congress ने नहीं किए हैं इसलिए उनके पास कोई बात ही नहीं होती है। बदलाव की बात पर कहा, Congress कहती है कि आप बदलाव लाए, तो उन्होंने कहा कि Congress नहीं रही, यही बदलाव लेकर आए हैं। उन्होंने कहा भाजपा जवाबदेह है, रिस्पॉन्सिबल है। पोलियो और चेचक की दवा आने में समय लगा, लेकिन कोरोना की वैक्सीन मोदी जी ने 9 महीने में बनाकर दी है। मिशन Rajasthan पर नड्डा, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda के दौरे का दूसरा दिन आज है। हनुमानगढ़ जंक्शन पर कार्यालय का उद्घाटन करेंगे तो टाउन स्थित भद्रकाली मंदिर में दर्शन करेंगे। सुखा सिंह, मेहताब सिंह गुरुद्वारे में मत्था टेकेंगे। तो आज का उनका कार्यक्रम आपको बता रहे हैं। JP Nadda का आज दूसरा दिन है Rajasthan में।
भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda के दौरे का दूसरा दिन हनुमानगढ़ जंक्शन में कार्यालय का उद्घाटन होगा, तो वहीं टाउन स्थित भद्रकाली मंदिर में दर्शन करने वो पहुंचेंगे। इसके साथ ही साथ सुखा सिंह मेहताब सिंह गुरुद्वारे में मत्था टेकेंगे। और हमारे साथ कपिल सहयोगी हनुमानगढ़ से जुड़ गए हैं। कपिल, कितने बजे ये कार्यक्रम का उद्घाटन होगा, साथ ही साथ दर्शन के लिए कब पहुंचेंगे?
जी, मैं आपको बता दूं कि कार्यालय सुबह 11 बजे का उद्घाटन का समय रखा हुआ है, जो 11 बजे JP Nadda जी इनके कार्यालय पहुंचेंगे, वहां से ये इस कार्यालय का उद्घाटन करेंगे और दोपहर को 12 बजे टाउन स्थित भद्रकाली मंदिर जाने का भी इनका प्रोग्राम है और उसके बाद दोपहर 1 बजे सुखा सिंह मेहताब सिंह गुरुद्वारे में जाकर माथा टेकेंगे, शीश नवाएंगे।
जी कपिल, इस दौरान कौन-कौन मौजूद रहेगा?
जी, मैं आपको बता दूं कि देर रात तक निहाल चंद सांसद और पूर्व मंत्री डॉक्टर राम प्रताप, सतीश पूनिया जी प्रदेशाध्यक्ष, ये सभी राजवी होटल में थे और सुबह भी ये सभी साथ ही रहेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया कपिल पूरी जानकारी के लिए।